चलिए खबरों में आगे बढ़ेंगे। राजस्थान में जल संसाधन विभाग की खुशकिस्मती ही कही जाएगी, क्योंकि सरकारें जाते जाते सिंचाई और पेयजल प्रोजेक्ट के तोहफे देती रही हैं। पिछले 10 साल की बात की जाए तो पूर्ववर्ती भाजपा सरकार और कांग्रेस सरकार ने जाते जाते कई बड़े प्रोजेक्ट की सौगात दी है। प्रदेश में अभी 12,000 करोड़ रुपए से ज्यादा के 13 बड़े प्रोजेक्ट चल रहे हैं, जिनमें से कुछ वर्ष 2024 के अंत तक पूरे हो जाएंगे। प्रोजेक्ट को लेकर जल संसाधन विभाग के अतिरिक्त सचिव भुवन भास्कर से फर्स्ट इंडिया की खास बातचीत आप सुनिए।
राजस्थान में WRD यानी जल संसाधन विभाग के 600 से अधिक प्रोजेक्ट चल रहे हैं। उनमें से 13 प्रोजेक्ट ऐसे हैं जिन पर 12,000 करोड़ से ज्यादा का पैसा खर्च किया जा रहा है। बड़ी बात इसमें यह है, देखिए सरकार जब भी जाती है, जाते जाते हमेशा WRD को बड़ा तोहफा देके जाती है, चाहे कांग्रेस सरकार रही हो या भाजपा सरकार। अब भाजपा का नया चेहरा यानी मुख्यमंत्री का नया चेहरा सामने आने वाला है, सरकार का गठन होने वाला है। इससे पहले ही विभाग में भी ERP को लेकर के कवायद तेज हो गई है, चर्चाओं का दौर जारी है और हमारे साथ हैं WRD के मुख्य अभियंता और अतिरिक्त सचिव भुवन भास्कर। हम इनसे सीधे तौर पे पूछेंगे कि क्या प्रोजेक्ट हैं, कितने प्रोजेक्ट चल रहे हैं और सरकारें जाते जाते क्या तोहफा देके गई हैं।
देखिए, जो जल संसाधन विभाग के जो प्रोजेक्ट्स हमारे यहाँ चल रहे हैं, जिनको बड़े प्रोजेक्ट्स क्या हम श्रेणी में रखें, हम ये कहें कि 500 करोड़ से अधिक के अगर प्रोजेक्ट्स की मैं बात करूं तो हमारे यहाँ 13 प्रोजेक्ट्स ऐसे हैं जो अभी इन दिनों चल रहे हैं। और इन प्रोजेक्ट्स में से जो मुख्य तौर पे अगर आप कहें तो एक परवन परियोजना है। परवन परियोजना में बांध और उस टनल का निर्माण हो रहा है और साथ ही उसके कमांड क्षेत्र को भी विकसित किया जा रहा है। तो ये इस तरह से 3 कार्यादेश हैं। इस पूरे परियोजना को 3 भाग में विभाजित किया गया है। तो ये कार्य अभी प्रगति पर है। ये कार्य प्रारंभ हुआ था 2018 में और अभी ये प्रगतिरत है। ये अब कंप्लीशन की तरफ ही है ये प्रोजेक्ट्स।
जी 13 बड़े प्रोजेक्ट हैं, लाभ कब तक मिल जाएगा? योजनाएं पूरी होने के बाद जो आम जन है, किसान है, उनको लाभ कब तक मिलेगा?
देखिए, जो परियोजनाओं, ये बड़ी परियोजना है, जैसे आप अपर हाई लेवल है, ये 40,000 हेक्टेयर में सिंचित किया जाना है। और हमें ये बात भी अप्रिशिएट करनी होगी कि ये वो परियोजना है जो विषम थी, जो पूर्व में अगर ये सहज होती तो माही के साथ ही डेवलप हो जाती। तो ये चैलेंजिंग है प्रोजेक्ट्स, पर फिर भी जो इनकी समय सीमा निर्धारित है कोई 3 से 4 बरस की अवधि में है।
2018 में जो पूर्ववर्ती भाजपा सरकार देकर गई थी, उनको वो योजनाएं कब तक इंप्लीमेंट हो जाएंगी, जनता के हाथ में पानी कब तक आ जाएगा?
हाँ, ये 2018 में और जो परियोजनाएं प्रारंभ की गई थी ये लगभग समाप्ति के ओर हैं। मैं अगर बात करूं परवन परियोजना की, तो परवन परियोजना में बांध का कार्य, जल संग्रहण प्रारंभ हो जाएगा और अगले मानसून तक अधिकांशतः परियोजनाएं और अगर किसी कारण से पानी या के मावट हो गया और पानी आ गया, ये कुछ आगे बढ़ेगा तो ये माने कि हम 2024 के अंत तक इन सब परियोजनाओं का लाभ जनता को दे पाएंगे, जल संग्रहण कर पाएंगे और सिंचित क्षेत्र को हम विकसित कर पाएंगे।
देखिए, <clears throat> जाहिर सी बात है कि कांग्रेस और भाजपा में ERCP को लेकर खींचतान चल रही थी, ये सभी को पता है। राजस्थान में इसका खुलासा हुआ और अब भाजपा की सरकार आ गई है, तो ERCP को लेकर राजस्थान के अब कैसे दिन फिर सकते हैं?
नहीं, ERCP में चूंकि एक अंतर्राज्यीय एक विषय वस्तु है, तो अंतर्राज्यीय विषय वस्तु होने से दोनों प्रदेश यानी कि मध्य प्रदेश और राजस्थान के बीच में जो समन्वय की आवश्यकता है, तो वो समन्वय अगर स्थापित हो जाएगा और जो विरोध है उस पर हम कोई एक राय हो लेंगे तो निश्चित रूप से ये परियोजना अब एक मूर्त रूप लेने लगेगी। और जब भी कभी कोई सरकारों का परिवर्तन होता है या पॉलिटिकल जो एक मैंडेट है वो बदलता है, तो उसमें कुछ चीज़ें सहज होती ही हैं और हम ये अपेक्षा ही करेंगे कि जो चीज़ें अभी गतिरोध के रूप में थीं तो उसमें हम कोई उसका समाधान मिल बैठ करके सरकारों का निर्देश प्राप्त होगा।
भुवन भास्कर ने देखिए साफ तौर पे कहा है कि वर्ष 2018-19 में जो योजनाएं शुरू की गई थी उनका लाभ 2024 के अंत तक मिलने लग जाएगा। यानी एक बड़ी बात है, एक बड़ी खुशी की बात है कि हजारों करोड़ की योजनाएं जो हैं, जो 5 वर्ष पूर्व शुरू की गई थी, उनका लाभ मिलेगा। और ERCP को लेकर इनका साफ तौर पे कहना है कि दो राज्यों में जो गतिरोध था, वैसे भी देखिए अब मध्य प्रदेश और राजस्थान में भाजपा की सरकार है तो अब किसी प्रकार का गतिरोध नहीं रहेगा और ERCP का भविष्य भी उज्जवल माना जा रहा है। कैमरामैन विनोद पुरी के साथ Vinod Singh Chauhan, First India News, Jaipur.